आज हम बीए प्रथम वर्ष के राजस्थान भूगोल के अंतर्गत प्राकृतिक वनस्पति और वन संसाधन का अध्ययन करेंगे। वन प्रकृति के द्वारा दिया गया एक ऐसा संसाधन है जो आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देता है। उत्तर मुगलयान, मुगल काल में ही नहीं, बल्कि भारत में प्रथम विश्व युद्ध के काल तक भारत विशाल वन के भंडार थे। उस समय देश का लगभग एक तिहाई हिस्सा वनों से ढका हुआ था, क्योंकि लकड़ी हेतु इतनी मात्रा में वनस्पति की आवश्यकता नहीं थी, परंतु शनै शनै आबादी बढ़ती गई और विकराल रूप धारण करती गई। फलतः लकड़ी की मांग बढ़ती गई, वनस्पति का अत्यधिक दोहन होने लगा, पेड़ पौधे कम होने, होते चले गए। प्राचीन समय में इन वनों में वन्य प्राणी स्वच्छंद भ्रमण करते थे, अतः तब इन वनों के आर्थिक और सांस्कृतिक गतिविधियाँ तथा धार्मिक कार्य किए जाते थे। वन को देवताओं की तरह पूजा जाता था। वृक्षों को काटने वाले पर प्रशासन द्वारा कठोर दंड का प्रावधान था। वृक्ष रोपने वाले व्यक्ति को समाज में आशीर्वाद प्राप्त था। भारत संस्कृति व सभ्यता की अनेक घटनाएँ इन वनों से जुड़ी है। नैमिषारण्य में महाभारत की रचना की गई। संपूर्ण देश में तपोवन पाए जाते थे, जिनमें ऋषि व मुनि रहकर ईश्वर की आराधना करते थे। राजस्थान में अरावली वनों, अरावली प्रदेश वनों से अटा हुआ था, परंतु वर्तमान में ये स्थिति नहीं है। राजस्थान में वनों के कमज़ोर विकास हेतु प्राकृतिक, सरकारी और व्यक्तिगत सभी कारक उत्तरदायी है। प्राकृतिक दृष्टि से राज्य का इकसठ प्रतिशत भूभाग मरुस्थल है, अर्थात स्पष्ट होता है कि मरु मरुभूमि प्राकृतिक वनस्पति हेतु अनुकूल नहीं है। जलवायु की दृष्टि से राजस्थान में शुष्क व अर्धशुष्क जलवायु पाई जाती है। सरकारी प्रयत्न स्वतंत्रता के पश्चात ही प्रारंभ हुए। 12 जून दो उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय वन संबंधी नीति का निर्धारण किया गया और पिछले दस वर्षों में राजस्थान में वनों के समुचित ध्यान देने के कारण वृक्षारोपण परियोजनाएँ आरंभ की गई थी और वनों के विकास में योगदान रहा है। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्राथमिक और द्वितीयक उपज के रूप में जिन जनजातियों और निर्धन व्यक्तियों को का जीवन इन पर निर्भर है, उन्हें उद्यान कृषि के रूप में विकसित वनों से आर्थिक संपन्नता प्राप्त हुई है। वन उपज कई उद्योगों पर आधारित होती है। अब हम बताएँगे वनों से लाभ। वन वायु को प्रदूषण रहित और स्वच्छ रखते हैं।
वाष्पीकरण की गति को धीमा करते हैं और सूर्य की किरणों से भूमि को बचाते हैं। सेकंड है, वन भूमि को बांधे रखते हैं, अर्थात मिट्टी का कटाव को रोकते हैं। शुष्क और निरंतर जल वनों के कारण जो जल का स्तर है वो ऊँचा रहता है और मिट्टी का कटाव में को रोकते हैं। वन वायु के बहाव को नियंत्रित करते हैं, अतः मरुभूमि सीमा पर वनों की पट्टियाँ लगाने से उनका विस्तार रुक जाता है। साथ ही हज़ारों टन मिट्टी धूल भरी आंधियों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने से बच जाती है। घने वनों में छोटे छोटे अनगिनत कीट पतंगे, पक्षी, रेंगने वाले जंतु, पशु पक्षी, जड़ी बूटियाँ आदि पाई जाती हैं, जो कि मानव के लिए बहुत ही उपयोगी है। अतः वनों का हमारे जीवन में अत्यधिक महत्व है। राजस्थान में जो वन है, उनको हम अभ्यारण्यों में भी सुरक्षित मान सकते हैं। यानी राजस्थान में कुल सत्ताईस अभ्यारण्य हैं और पच्चीस आरक्षित आरक्षित क्षेत्र है। वन विभाग में कोयला व ईंधन लकड़ी की मांग का आठ से दस प्रतिशत ही उपलब्ध करा करा पाता है। विभाग भी विक्रय, पैंतीस विक्रय केंद्र राज्यों में है, जिसमें सत्रह विभिन्न मुख्यालय और अठारह अन्य केंद्रों पर है। राजस्थान में वनों की स्थिति दयनीय है। इसके जो मुख्य कारण है वो बहुत सारे हैं, जिसमें वनों के संरक्षण के प्रति हमारी उदासीनता भी बहुत बड़ा कारण है। वनों, वनस्पति को प्रभावित करने वाले कारक किसी भी स्थान पर एक समान वनस्पति नहीं पाई जाती, क्योंकि वनस्पति को निर्धारित करने के लिए अनेक महत्वपूर्ण कारक होते हैं, जिनमें प्राकृतिक कारक, जलवायु कारक, जैविक कारक आदि महत्वपूर्ण होते हैं। जलवायु जो है वो किसी भी वनस्पति को प्रभावित करने का महत्वपूर्ण कारक कारक है कि किसी भी स्थान की जलवायु जो है वो वहाँ की वनस्पति को बहुत अधिक प्रभावित करती है। प्राकृतिक वनस्पति पर वर्षा तापमान का सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। प्रदेश में इन दोनों तत्वों को देखें तो पता चलता है कि यहाँ पर शुष्क और अर्ध शुष्क प्रकार की जलवायु पाई जाती है और पूरा पश्चिमी भाग पूर्णतया शुष्क और कम वर्षा वाला है तथा वहाँ शुष्क वनस्पति का फैलाव अधिक पाया जाता है, जिसमें लंबी जड़ें व छोटी पत्ती व कम ऊंचाई वाले झाड़ीनुमा वृक्ष पाए जाते हैं। यहाँ पर वर्षा 10 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर के आसपास होती है तथा पश, इसके पश्चिमी भाग में लग, वर्षा लगभग 25 सेंटीमीटर के आसपास होती है। तो ऐसी स्थिति में जो प्राकृतिक वनस्पति है वो शुष्क और अर्धशुष्क प्रकार की ही पाई जाती है। प्राकृतिक कारण मिट्टी व धरातल भी प्राकृतिक वनस्पति को प्रभावित करते हैं। जिस प्रदेश में उपजाऊ मिट्टी अपेक्षाकृत समतल धरातल पाए जाते हैं वहाँ पर वनस्पति आसानी से उपजती है। लेकिन जो राजस्थान का जो पूर्वी भाग है उसमें पठारी भाग भी है और राजस्थान का जो पश्चिमी भाग है वो मरुस्थलीय भाग है। तो इन दोनों में जो पठारी भाग है और मरुस्थलीय भाग है, इस कारण से यहाँ पर वनस्पति आवरण जो है वो पूर्णतः या हम कह सकते हैं वनस्पति आवरण अच्छे से नहीं पनप पाता। जैविक कारक, जैविक कारकों में मनुष्य और पशुओं के क्रियाकलाप होते हैं, यानी मनुष्य जो है वो अपनी आवश्यकता के लिए वनों को काट देता है। एक तरफ़ थार का मरुस्थल है जहाँ पर कि कटीली झाड़ियाँ और इस तरह का वनस्पति आवरण है, जबकि दूसरी तरफ़ जो है आदिवासी व्यक्ति जो है झूमिंग कृषि करते हैं और झूमिंग कृषि में पूरे जो खेत है उन्हें जलाकर और उसी को उसमें मिक्स मिट्टी में मिक्स करके और फिर खेती कार्य करते हैं। तो इस प्रकार से ये जैविक कारक है जिनके कारण से जो वनस्पति आवरण का ह्रास होता है और वनस्पति समाप्त होती जाती है। कल हम, कल के लेक्चर में हम वनों के वर्गीकरण के अंतर्गत वनों के वर्गीकरण का अध्ययन करेंगे।